हाय गाइस, हम लोग आज देखेंगे कि प्राइवेट रेपो को कैसे आप ऑटोमेट करते हैं। ये पिछले वीडियो का ही कंटिन्यूअस पार्ट है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि पब्लिक रेपो कैसे आप ऑटो Auto Deplyment में लाते हैं, ऑटोमेट कैसे करते हैं, क्यों करने की आवश्यकता पड़ती है, क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हमें वो इनेबल करना चाहिए, कि उस फीचर का इस्तेमाल करना चाहिए। ये सारी चीज़ें मैंने डिस्कस की थी पिछले वीडियो में। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आपने अगर पिछला वीडियो नहीं देखा तो उसको देख लीजिएगा। मैं यहाँ आई बटन में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा, आप उसको ज़रूर से देखिए, उसके बाद ही इसको देखिए, जिससे आप इसको अच्छे तरीके से समझ पाएँ कि कौन सा प्रॉब्लम ये सॉल्व कर रहा है। ओके, तो हम लोग यहाँ पर प्राइवेट रेपो को कैसे deploy करते हैं वह देखेंगे। Github में हम लोगों का प्राइवेट रेपो रहेगा, उसको हम लोग deploy करेंगे इस अपने Hosting में और पूरा का पूरा हमारा प्रोसेस ऑटोमेट हो जाएगा। एक मैनुअल भी रहेगा और मैनुअल दिखाने के मैं आपको दिखाऊंगा कि इसको कैसे ऑटोमेट करते हैं। तो इसलिए मैं आपको दिखाता हूँ चीज़ें। और मैं यूज़ कर रहा हूँ hostinger सर्विस प्रोवाइडर। आप कोई भी सर्विस प्रोवाइडर यूज़ कर रहे हो लगभग सेम रहेगा, काफ़ी सिमिलर रहता है सब कुछ और कोई इशू नहीं होगा आपको। अगर अगर आप प्लेटफॉर्म भी यूज़ करते हैं, चाहे वो गोडैडी हो, बिग रॉक है, Digital Ocean है, कोई भी आपको कुछ भी हो, ज़्यादा इशू नहीं होने वाला है। सो, कोई भी सी पैनल हो या फिर एच पैनल हो, आपको इशू नहीं होगा। सो, यहाँ पर हम लोग hostinger यहाँ पर देख रहे हैं। अगर आप hostinger का कोई सर्विस परचेज़ करना चाहते हैं, जैसे कि जो हम लोग अभी सर्विस यूज़ करेंगे गिट का, वह मुझे लगता है कि सिर्फ प्रीमियम शायद Hosting में ही ये प्रोवाइड करता है या फिर इससे ऊपर के जो प्लान्स हैं उसमें। तो अगर आप ये परचेज़ करना चाहते हैं hostinger से, तो मैं लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट में पिन करके दे दूँगा। उसको क्लिक करके अगर आप परचेज़ करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा भारी सा। तो अगर आप परचेज़ करते हैं तो उस लिंक को क्लिक करके ही परचेज़ कीजिए। अभी हम लोग अपने मुद्दे पर आते हैं कि प्राइवेट रेपो को कैसे आप Auto Deplyment पे लेकर आएंगे। पब्लिक रेपो का हमने देखा हुआ है पिछली बार, उसके बारे में डिस्कस यहाँ पर नहीं करेंगे, बट रेफरेंस हम लोग जरूर देंगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप उसको पहले देख लीजिए, उसके बाद इस पर आइए तो ज़्यादा बेहतर होगा हम सभी के लिए। थोड़ा सा मैं आपको इंट्रो देना चाहूँगा। देखिए अभी क्या होता है, अभी हम लोग हम लोग अभी होम पेज में है, यहाँ पर Hosting में आइए। हम लोग यूज़ करने वाले हैं Geeky Shows project dot com, इसमें मैनेज में क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमें एच पैनल मिल जाता है। आपको सी पैनल देखने को मिल सकता है, लेकिन काफ़ी सिमिलर रहता है दोनों। तो हमें यहाँ पर क्या चाहिए, फाइल मैनेजर। तो फाइल मैनेजर में अगर मैं यहाँ पर आऊँ, फाइल मैनेजर में मैंने क्लिक किया। अभी का प्रोसेस क्या है कि फाइल मैनेजर में आप आकर फाइल्स को अपलोड कर, जैसे कि मेरा एक ये प्रोजेक्ट है, ये जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं ये प्रोजेक्ट है, मैं इसको अगर कॉपी करूँ, कॉपी पाथ, और इसको वेब पेज में आपको दिखाऊँ कि किस तरीके से ये पेज हमारा दिखता है, तो ये कुछ इस तरीके से, ये हमारा लोकल में, इसको मुझे होस्ट करना है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ये पूरा का पूरा जो फाइल आप देख रहे हैं, ये फाइल फोल्डर, ये सब कुछ अपने फाइल मैनेजर में ले जाकर यहाँ पर रखना पड़ेगा public underscore H T M L के अंदर। फिर हमारा ये होस्ट हो जाएगा। ये हम लोग जानते हैं, चाहे ये काम आप फाइल मैनेजर से करें, या एफ टी पी से, एस एफ टी पी से, या फिर एस एस एच का यूज़ करके, जिसका भी यूज़ करके करें, आपको फाइल को यहाँ पर लाना पड़ेगा। ये पूरा प्रोसेस है। लेकिन इससे इशू क्या होता है, इससे इशू ये होता है कि कल को अगर मुझे साइट में कुछ चेंज करना है, मान लीजिए कि मुझे टेक्स्ट चेंज करना है, यहाँ पर कोई भी टेक्स्ट चेंज करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, फिर से मुझे इस फाइल को ले जाकर अपलोड करना पड़ेगा यहाँ पर, तो फिर मेरा ये रिफ्लेक्ट होगा यहाँ पर। ये इशू होता है। तो इसी को ऑटोमेट कैसे करते हैं, कैसे आप सिर्फ एक बार यहाँ पर चेंज करेंगे अपना और ये आपको लाइव वेबसाइट में यहाँ पर दिखने लगेगा। वही हम लोगों को यहाँ देखने का मकसद है। तो चलिए आपको दिखाता हूँ कि ये सारी चीज़ें कैसे होती है। और यहाँ पर हम लोग Github को मेडिएटर बनाकर इसका इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि मैंने आपको पिछली बार बताया हुआ था पिछले वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए कि चीज़ें कैसे होती हैं और कैसे हम लोग इसको एलिमिनेट करते हैं कि हमें मैनुअली अपलोड वापस से ना करना पड़े हर एक चेंज पे, हर एक चेंज पे वापस से फिर मैनुअली आकर उसको अपलोड ना करना पड़े, उसको कैसे एलिमिनेट कर देंगे और चीज़ें हमारी ऑटोमेट हो जाएगी। तो आपको करना क्या है, आपको एक ऑप्शन ढूंढना है जो कि है गिट। गिट में क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कहेगा प्राइवेट गिट रेपो। चूँकि हम लोग प्राइवेट रेपो को देखेंगे तो हम लोग इस पर काम करने वाले हैं। पब्लिक के लिए आपको कुछ नहीं करना होता, पब्लिक के लिए आप डायरेक्ट यहाँ पर कर सकते हैं, इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती, बट प्राइवेट के लिए आपको यहाँ पर आवश्यकता पड़ने वाली है। सबसे पहला काम करते हैं, हम लोग अपने प्रोजेक्ट को पुश कर देते हैं Github में। तो ये हमारा प्रोजेक्ट है, इसको पुश करेंगे। तो यहाँ पर आइए पब्लिश टू Github, और ये हमारा प्राइवेट रेपो बनेगा। तो मैं प्राइवेट में क्लिक करता हूँ और सारे फाइल्स ओके में क्लिक करते हैं और ये हमारा Github में चला जाना चाहिए, पुश हो जाना चाहिए। देखिए सक्सेसफुली पुश दिखा रहा है, पब्लिश दिखा रहा है। हम लोग यहाँ पर आकर इसको वेरीफाई कर सकते हैं, इसको रिफ्रेश कीजिए और देखिए माई साइट नाम का हमारा ये जो फोल्डर है, ये आपको माई साइट है, इसका प्रोजेक्ट का नाम क्या माई साइट, तो वही आपको यहाँ पर पुश होकर दिख रहा है। और ये प्राइवेट है, जिसे कि आप देख सकते हैं। इसको अगर ओपन करें या आपको सारे फाइल्स दिख जाएंगे। हमने इसको पुश कर दिया। अब इस रेपो को मुझे Deploy करना है यहाँ पर, लेकिन गिट का यूज़ करके कैसे करेंगे, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले Generate करना है SSH की। तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और ये आपका SSH की आपको एक Generate करके दे देगा। इसको कॉपी में क्लिक कीजिए, यहाँ पर सेलेक्ट करके आप कॉपी कर सकते हैं। मैं कॉपी में क्लिक करता हूँ और ये हमारा कॉपी हो गया। इस ये करने के बाद आपको अपने Github में आना है यहाँ पर, और जो भी आपका प्रोजेक्ट है उसके सेटिंग्स में जाना है और यहाँ से आपको जाना है Deploy की में, इस ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और यहाँ से ऐड Deploy की यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर जो भी की आपने कॉपी किया था उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। यहाँ पर आप कोई भी टाइटल दे सकते हैं, फॉर एग्जांपल DP की मैं इसका नाम रख देता हूँ। और यहाँ पर आप अलाउ राइट एक्सेस कर सकते हैं। Can this key be use to push to the this repos repo deploy key always have full access. तो यहाँ पर आप इसको अलाउ कर सकते हैं और ऐड की में क्लिक कर दीजिए। हमारा देखिए एक DP की से हमारा ये एक यहाँ पर सेटअप हो चुका है। अभी क्या करना है, अभी ये करने के बाद आपको अपने इस जगह पर आना है। देन आपको अपने रेपो को यहाँ पर क्रिएट करना पड़ेगा। तो क्रिएट करने के लिए वापस से यहाँ पर आइए और वापस से कोड में जाइए। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, कोड में आ गए आप लोग, और यहाँ पर कोड में क्लिक करना है। और अब की बार आपको SSH में क्लिक करना है। देखिए पहले हमने क्या किया था, पहले हमने यहाँ पर एच टी टी पी को कॉपी किया था पब्लिक के टाइम, बट अब प्राइवेट के टाइम पे आपको SSH को करना पड़ेगा। तो इसको हम लोग एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं और वापस से यहाँ आना है और इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर आइए और इसको पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट किया, उसके बाद ये मास्टर ब्रांच रहेगा, जिस भी ब्रांच को आपको करना हो Deploy, उस ब्रांच को आप सिलेक्ट करें, उसका आप नाम यहाँ पर लिखेंगे। मोस्टली आप मास्टर ही लिखेंगे। Deploy करना है मुझे public underscore H T M L में, तो मैं इसको खाली छोड़ दूंगा। अगर किसी फोल्डर में उस फोल्डर का नाम रख सकते हैं, बशर्ते कि अब खाली रहना चाहिए। तो public underscore H T M L हमारा पूरी तरीके से खाली है, कुछ हो तो आप इसको यहाँ से डिलीट पहले कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्रिएट में क्लिक करना है।
देखिए क्रिएट में क्लिक किया, अगर आप यहाँ पर इसको रिफ्रेश करके देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर इसको रिफ्रेश करेंगे तो हमारा जो भी यहाँ पर फाइल और फोल्डर है ये आपको यहाँ पर दिख जाएगा और हमारी साइट जो है यहाँ पर होस्ट हो जाएगी। होस्ट होगी हमारी साइट। लेकिन हमारा जो मेन था वह था क्या कि चेंज को जो भी हम लोग अगर कुछ चेंज कर दें तो वो हमारा रिफ्लेक्ट होना चाहिए यहाँ पर इंस्टेंट, हमें कुछ भी करने की आवश्यकता ना पड़े, यानी कि हमें यहाँ पर वापस से आकर फाइल फोल्डर को चेंज करने की, डिलीट करने की, रिप्लेस करने की आवश्यकता ना पड़े, ये हमें देखना था। वरना ये तो हम लोग ऐसे ही अपलोड कर सकते थे, Github की आवश्यकता नहीं थी। तो उसी को कैसे आप करते हैं वह मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर हमें मिल जाता है ऑप्शन, इसको मैं ऊपर कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर हमारा एक रेपो आ चुका है जो कि जिसका मास्टर ब्रांच है और पाथ हमारा ये है। इसमें deploy का ऑप्शन मिलता है, auto deployment का ऑप्शन मिलता है, व्यू लेटेस्ट बिल्ड आउटपुट और यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन मिलता है। अगर डिलीट करना चाहे डिलीट कर सकते हैं, ये भी आपका माइंड चेंज हो जाए तो बाद में। लेकिन अभी के लिए हमारा ये deploy हो जाता है। जैसे आप क्रिएट करते हैं ये एक डिफ़ॉल्ट deploy होता है जिसका आउटपुट आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखना चाहें तो ये किस किस तरीके से ये deploy हुआ है, क्या क्या इसमें चीज़ें लिखी गई हैं। मतलब ये एक तरीके से सी आई सी डी है जिसमें कुछ केसेस लिखी गई हैं कि पहले आपको deploy स्टार्ट करना है, फिर रेपो को क्लोन करना है, देखना है कि एम्प्टी है या नहीं डायरेक्टरी, ये सारी चीज़ें लिखी गई होंगी, इन लोगों ने लिखा होगा hostinger वालों ने, ये सारी चीज़ें चेक करता है और डिप्लॉयमेंट करके हमारे लिए हमें देता है। सो, ये हो गया। अभी चेंजेस की बात करें कि मान लीजिए कि मैं अपने प्रोजेक्ट में कुछ चेंज करता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर आता हूँ और एंड्रॉयड में या फिर यहाँ पर चेंज करते हैं, कहाँ गया वेब डेवलपमेंट हमारा ये, और यहाँ पर मैं चेंज करता हूँ, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ दिस इज़ वेब डेवलपमेंट, जो मैंने पब्लिक में दिखाया था वही सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद इसमें क्या होगा, इसको हमें पुश करना पड़ेगा किसमें, अपने Github में। तो पहले कमिट करना पड़ेगा, फिर इसको लिखते हैं सेकेंड कमिट और कमिट में क्लिक कर देते हैं। ये कमिट हो गया, इसको पुश करना पड़ेगा, तो यहाँ पर क्लिक करके पुश में क्लिक कर देते हैं, ये हमारा Github में पुश हो जाएगा, जिसको आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। ये हमारा पुश हो चुका है, तो हम लोग इसको वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर आते हैं अगर हम लोग तो एच टी एम एल में देखेंगे तो हमें वेब डेवलपमेंट में दिखाई देगा। देखिए वेब डेवलपमेंट में दिस इज़ वेब डेवलपमेंट, अब ये हमें दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आ गया, तो क्या हमारा ये यहाँ पर दिख रहा है? नहीं, यहाँ पर अभी भी नहीं दिख रहा। तो क्या करना पड़ेगा मुझे, ये तो मेरा कनेक्ट है इससे, तो फिर ये हुआ कहीं नहीं। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है deploy का, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करते हैं और येस में क्लिक करते हैं, ये वापस से इस रेपो को deploy करेगा और जो भी लेटेस्ट चेंजेस होगा उसके साथ deploy करेगा। इसको क्लोज कर दीजिए और अब आप deploy करने के बाद जब इसको आप देखेंगे तो ये आपको चेंज यहाँ पर रिफ्लेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो इससे एक प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हुआ कि हमें यहाँ पर आकर चीज़ें अपलोड या फिर डिलीट नहीं करनी पड़ती, बट यहाँ पर आकर हमें क्लिक करना पड़ता है। चेंज करने के बाद, पुश करने के बाद यहाँ पर आकर आपको deploy पे क्लिक करना पड़ेगा, तब आपका दिखेगा। इसको अगर आप और ऑटोमेट करना चाहते हैं तो आपको auto deployment का ऑप्शन यहाँ पर इनेबल करना पड़ेगा।
इसको कैसे करते हैं और इससे क्या असर पड़ता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। इससे असर बस इतना पड़ेगा कि यहाँ पर आकर आपको deploy पे क्लिक नहीं करना पड़ेगा। जैसे आप चेंज करके पुश करेंगे वैसे ही आपको उसका असर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपके लाइव साइट में। तो इसको कैसे इनेबल करते हैं वह दिखाता हूँ। इस ये तरीका बिल्कुल सेम है जैसे अपने पब्लिक रेपो में रेपो में देखा था, बिल्कुल वही तरीका यहाँ पर है। सिंपली यहाँ पर क्लिक कीजिए auto deployment में, ये एक webhook यूआरएल आपको प्रोवाइड करेगा, तो इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं। और आपको अपने रेपो में जाना है, इस वाले पे माई साइट, यहाँ पर यहाँ से सेटिंग्स में जाना है, यहाँ से वेब हुक्स में और Add Webhooks, इसमें पेलोड में यहाँ पर अपना अपने जो कॉपी किया था उसको पेस्ट कीजिए। यहाँ से जो आपने कॉपी किया उसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद सिंपली Add webhook में क्लिक कीजिए और अब कोई भी चेंजेस होगा तो वो आपको इंस्टेंट दिख जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर वो चेंज करते हैं, अपने कोड में आते हैं यहाँ पर और यहाँ पर सिर्फ एक लॉरेम का कोड लिख देंगे। इसको सेव किया, सेव करने के बाद हमें इसको कमिट करना पड़ेगा। तो ये हमारा थर्ड कमिट है, थर्ड कमिट, कुछ भी आप कमेंट लिख सकते हैं। वैसे कमिट लिखा, यहाँ से पुश करते हैं, ये पुश हो गया। पुश हो गया मीन्स ये यहाँ पर आ गया होगा, आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो गया। अब यहाँ से आने के बाद आपको यहाँ पर इसको क्लोज कर क्लोज कर दीजिए। यहाँ पर आपको deploy करने की आवश्यकता नहीं है, ये auto deployment सेट हो चुका है, तो आपको डायरेक्टली ये इसका असर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। देखिए तो जो भी चेंज करेंगे, पुश करेंगे, आपको डायरेक्टली इसका असर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब आपको यहाँ पर आने की बिल्कुल भी आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, बस आपको अपने कोड में चेंज करना है और उसको अपने गिटहब में पुश करना है और ये ऑटो करके, ऑटो सारे काम करके उसका चेंज आपको आपके लाइव वेबसाइट में दिखा देगा। तो ईजी सा प्रोसेस है। स्टेप्स ध्यान में रखिए, अगर याद नहीं हो रहा तो आप उसको पेन पेपर में लिख लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा और बस सारी चीज़ें आपकी ध्यान में रहेंगी। तो ये है ऑटोमेट करने का तरीका। अगर इसको डिलीट करना चाहें डिलीट कर सकते हैं। अभी जो अपने ऑटो deploy हुआ उसका आउटपुट देखना है कि क्या क्या हुआ, कैसे कैसे, तो आप उसको यहाँ पर देख सकते हैं ट्रैक करके। सो ये ये ऑप्शन आपको मैं समझता हूँ कि अदर सर्विस प्रोवाइडर भी प्रोवाइड करते हैं गिट का ऑप्शन, तो आपको वहाँ से मिल जाएगा। सेम इसी तरीके से प्रोसेस फॉलो करते हुए आप उसको कर पाएंगे। इसके अलावा हमारे पास गिटहब भी हमें एक ऑप्शन प्रोवाइड करता है गिटहब एक्शंस का, जिसका यूज़ करके हम लोग ये काम कर सकते हैं। बट अभी मैं आपको ये दिखा नहीं रहा, मैं आपको दिखाऊंगा ये किसी सेपरेट वीडियो में कि गिटहब एक्शंस का यूज़ करके कैसे आप अपना पूरा जो ये ऑटोमेट का काम है ये कर सकते हैं। ये सारा चीज़ ऑटोमेटिक हो जाएगा, आपको यहाँ पर कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन अभी नहीं, बाद में। और यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल लिया सिर्फ H T M L C S S का, तो इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ H T M L C S S का जो प्रोजेक्ट रहेगा वही ये हो सकता है। नहीं, आपका रिएक्ट का अगर आपका प्रोजेक्ट है, आपका अगर लारावेल का प्रोजेक्ट है तो वह भी इसी तरीके से काम करेगा, इसी तरीके से आपको सेटअप करना है। पर H T M L C S S का लिया क्योंकि ये सिंपल है और प्रोजेक्ट हमारा पहले से बना हुआ था और सभी को प्रैक्टिकल करने में आसानी होगी, इसलिए मैंने इसका एग्जाम्पल लिया हुआ है। सो गाइज इसको इतना ही रखता हूँ मैं।
और कोई भी प्रोजेक्ट आप कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो आप टेस्ट कीजिएगा इसको, पहले तो सिंपल से इसी तरीके के एच टी एम एल वेबसाइट आप चेक कर लीजिएगा, आपसे हो रहा है नहीं हो रहा, कहाँ आप अटक रहे हैं, आप कमेंट में पूछिएगा ये इशू हुआ तो। इससे तो सिंपल प्रोसेस है और ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। वैसे तो ये सारा काम डेवऑप्स का रहता है, लेकिन आपको भी पता होना चाहिए अगर आप फ्रीलांसिंग करना चाहते हैं या फिर जो भी आप काम करना चाहते हैं, तो इतना पता होना चाहिए फुल स्टैक वेब डेवलपर्स को चीज़ें कैसे होस्ट करते हैं, कैसे ऑटोमेट करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।